हाँ भाई आजा आजा, लगा दे, इधर लगा दे, आजा, ले आया फाइनली है। और भाई कैसा है?
अच्छा आप ये गाड़ी लेके आए हैं, इससे अच्छा तो आप डिजायर ले, ले लेते तो ठीक नहीं रहना था।
डिज़ायर को इसके साथ कंपेयर कर रहा है, ऐसी स्टाइलिश लुक मिल जाती है डिज़ायर में। इसका कैबिन देखा एकदम लग्जीरियस है, ओटी लुक देख आगे से एकदम कैसा एक फ्यूचरिस्टिक डिजाइन है। इतना बड़ा बूट स्पेस डिजायर में ना 322 लीटर का बूट स्पेस मिलता है, इसमें 510 लीटर का बूट स्पेस है भाई। ये देख खोल के बताता हूँ मैं, ये देख कितना बड़ा बूट स्पेस है। और यहाँ पे लाइट भी है, यहाँ पे देख लाइट लगी हुई है।
वो तो ठीक है सब कुछ, पर इसका ग्राउंड क्लियरेंस बहुत कम है।
बिल्कुल एग्री करता हूँ, इसमें 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस है, बट आपकी जो डिज़ायर है ना उसमें भी 175 mm का ही ग्राउंड क्लियरेंस है। पाँच mm का ही फर्क है, ज़्यादा फर्क नहीं है। बाकी इसका व्हील बेस ज़्यादा लंबा है तो प्रैक्टिकलिटी में जो है वो कम पड़ जाता है, मतलब 165 और कम हो जाता है, गाड़ी जल्दी नीचे लगती है। हाँ, थोड़ा बहुत संभल के चलानी पड़ती है गड्ढों वगैरह में ताकि नीचे ना लगे।
मुझे नहीं लगता कि पहाड़ों के लिए अच्छी है।
तो आपकी भी सही है, क्योंकि पहाड़ों में तो सिर्फ खड्डे और ऊबड़ खाबड़ जगह ही होती हैं, प्लेन सड़कें तो होती नहीं है। भाई ये बता मेरे को, कहीं भी चला जाए तो ऑल्टो जाती है, ऑल्टो के टेन, पहाड़ों में मैक्सिमम गाड़ियाँ ही हमने छोटी छोटी देखी हैं, तो अगर वो चल सकती है तो इसको चलाने में क्या दिक्कत है यार। वहाँ पे ये जा सकती है आराम से। और पहाड़ में कहीं भी चला जा, लद्दाख जैसी जगहों में भी आप जाओगे ना तो वहाँ पे भी सड़क आपको प्लेन, मतलब पंजाब की तरह भी सड़कें मिलती हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। ग्राउंड क्लियरेंस कम है तो ये नीचे हमेशा लगेगी। हाँ थोड़ा बहुत मैं मानता हूँ कि डिज़ायर की अपेक्षा आपको थोड़ा सा संभल के इसको चलाना पड़ेगा। तो जहाँ पे इतने फ़ायदे होंगे कुछ नुकसान तो आपको उठाने ही पड़ेंगे, कुछ पाने के लिए कुछ खोना तो पड़ता ही है। कहाँ से लिए, कितने में लिए, वो भी मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले कोई मन में सवाल आ रहा है तो पूछ लो यार।
मैं इंटीरियर की बात तो आपकी मान ली, पर सेफ्टी का फीचर क्या है इसमें?
देख चौदह मॉडल है, उस हिसाब टाइम के हिसाब से ना फीचर इसमें ये देख, यहाँ पे एयर बैग लगा हुआ है यहाँ पे। और होंडा की वैसे बिल्ड बिल्ड क्वालिटी आपको पता ही है अच्छी है, लग्जीरियस। वैसे भी ये एस मॉडल है, इससे ऊपर वाले मॉडल में जब जाते हो ना बी एस बी में जाओगे तो यहाँ पे दो एयर बैग मिल जाते हैं, मतलब यहाँ पे भी एयर बैग मिल जाएगा और यहाँ पे भी एयर होगा, इसमें एक ही है। और इसके अलावा अगर इससे भी थोड़ा ऊपर मॉडल बी एक्स में जाते हो तो आपको यहाँ पे सनरूफ भी मिल जाता है।
बाकी बातें तो आपकी सब ठीक है, ये बताओ माइलेज कितना देती है ये?
माइलेज यार मैं बोल रहा हूँ कि मारुति को टक्कर, तगड़े वाली टक्कर देने वाली गाड़ी है अगर होंडा की अगर हम बात करें ना तो इसकी माइलेज, रुको मैं यार ऐसे नहीं, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ। मैं इसको इतनी दूर से चला के लेके आया हूँ, मिक्स कंडीशन थी। तो यहाँ पे देखो 22 के एम पी एल, अब 22 की माइलेज 1500 सीसी के साथ अगर आपको गाड़ी दे रही है, वो भी इतनी बड़ी गाड़ी, लग्जेरियस गाड़ी, हैवी वेट भी काफ़ी है इसका, तो आई थिंक मारुति को तगड़ी टक्कर है कि नहीं है टक्कर।
इसमें भी पांच गियर होते हैं।
नहीं भाई ये छः गियर वाली है, यहाँ पे देख सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन है ये।
पिकअप कैसा रहता है इसका?
मैं डिज़ायर की तरह तो नहीं है, मतलब उससे बेटर है। जो इनिशियल पिकअप है ना इसका वो मक्खन है, मतलब जैसे पेट्रोल की गाड़ी चलती है वैसे चलती है ये, शुरू के जो आरपीएम होते हैं, और कांस्टेंट आपको परफॉर्मेंस देती है ये। उसका रीज़न यही है, बीजीटी लगा हुआ है, इसमें एफजीटी लगा हुआ है।
डिज़ायर में हुआ है।
बीजीटी होता है वेरिएबल ज्योमेट्री टर्बो, और जो इसमें लगा होता है वो है एफजीटी यानी कि फिक्स्ड ज्योमेट्री टर्बो। तो जैसे ही ये सत्रह सौ आरपीएम पर पहुंचता है इसका इंजन तो टर्बो एक्टिवेट हो जाता है, तो शुरू के आरपीएम से ही आपको गाड़ी जो है पावर पुल देना स्टार्ट कर देती है। और स्विफ्ट के या दूसरी डिज़ायर के केस में ये ऐसा होता है कि आप जैसे 2000 आरपीएम पर जाओगे तब आपका टर्बो एक्टिवेट होता है, तो एकदम से बूस्ट मिलता है। वो बूस्ट ठीक है, वंस इन अ वाइल वो अच्छा होता है, बट क्या है कि जब हमेशा मतलब गाड़ी चलाते रहना होता है तो आप हमेशा वैसा नहीं करते हो। तो जो शुरू से ही जो ये परफॉर्मेंस देना स्टार्ट करती है, एक दो से आपको लाइट फील होता है गाड़ी ज़्यादा, क्योंकि डिज़ायर वगैरह आपने चलाई होगी तो उसमें शुरू में ना बहुत ऐसे धीरे धीरे चलती है गाड़ी, तो वो चीज़ इसमें नहीं है। मतलब आप चलाओगे तो आपको लाइट हल्का फील करवाती है ये। और माइलेज तो मैंने बता ही दी आपको। इसके बाद सीट की हाइट एडजस्टमेंट भी आप अपने हिसाब से यहाँ से कर सकते हो इस तरीके से।
अच्छा सारी बातें आपकी मैं मान गया, आप बताओ तो सही ली कितने की है और कहाँ से ली आपने ये?
यार ली मैं बताऊंगा ना तब आपको लगेगा कि वाकई में आपने सही डिसीजन लिया है डिज़ायर को ना लेके। मतलब डिज़ायर अच्छी गाड़ी है नो डाउट, बट यार जब हम उतना पैसा लगा ही रहे हैं तो कुछ और नया ट्राई करना चाहिए। तो देखो ये मैंने दिल्ली से ली है, दिल्ली नंबर आप देख ही रहे हो, क्योंकि इसको मैं एचपी में ट्रांसफ़र करवाऊंगा और वो आगे के ब्लॉग वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे कैसे ट्रांसफ़र होती है, कितना खर्चा आता है। ये बता दूं कि ये चौदह मॉडल है, I D take यानी कि डीजल वेरिएंट है, ये एस एस वेरिएंट है। तो गाड़ी की लुक देख लो, मतलब बाकी में कलर वलर सब मेंटेन है। चौदह मॉडल है, उसके हिसाब से काफ़ी सही है सब चीज़ें। तो ली दिल्ली से है। बता दूं मैं आपको कि आप भी डायरेक्ट कहीं ओ एल एक्स पे या दूसरे और जो प्लेटफॉर्म है डायरेक्ट सेलर से कांटेक्ट कर सकते हैं, आप ले सकते हैं, परचेज़ कर सकते हैं, या डीलर से भी ले सकते हैं अगर आपका कोई ट्रस्टेड है। दूसरी रही बात, आप के लिए एक ऑप्शन मैं यहाँ पे दे देता हूँ, अगर आप हिमाचल के हो तो ये जो नंबर स्क्रीन पे आ रहा है इस पे भी आप कांटेक्ट करके कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको ऐसी कोई गाड़ी चाहिए जो ये नंबर मैं दे रहा हूँ वो खुद चेक करके ट्रस्टेड गाड़ी आपको देंगे और पूरी डॉक्यूमेंटेशन का जो है खर्चा वो देंगे और आपका प्रोसेस वो कंप्लीट कराएंगे। पैसा आपको लगाना होगा, एक नंबर काम होगा। बट प्लीज़ कांटेक्ट वही लोग करें जो जेन्युइनली गाड़ी लेना चाहते हैं, ऐसे ट्रायल के लिए या पूछने के लिए प्लीज़ बंदे को डिस्टर्ब ना करें, क्योंकि ये गाड़ी भी मैंने उनके ही थ्रू ली है और ऐसी गाड़ियाँ वो काफ़ी हिमाचल में डिलीवर करवा चुके हैं, इवन चंबा तक। सबसे बड़ी बात कि आपके हिमाचल के हैं ये जो डीलर हैं और एक ट्रस्टेड पर्सन है, आप इनके घर जाके गाड़ी की डिलीवरी लोगे। चलिए आप वापस आते हैं मेन मुद्दे पे कि मैंने कितने में ली है। तो ये मुझे सवा तीन लाख में पड़ गई है, तो मतलब अनबिलीवेबल प्राइस है। चौदह मॉडल अगर डिज़ायर भी आपको लेनी है तो यार कम से कम तीन तीस के आसपास, पैंतीस के आसपास पड़ती है, तो इतने में पड़ गई है। वो भी मैं ये बता रहा हूँ कि मुझे स्पेशली जो मैं इनके थ्रू गया था तो इसलिए मुझे ये डिस्काउंटेड मिली है। और ये भी चाहते हैं कि हमारा ऐसे बिजनेस ग्रो हो तो इस तरीके से हम लोगों को गाड़ियाँ डिलीवर करवाएं। अब बताओ भाई, जब जो मैंने रेट बताया, आपने बैठ के देख लिया, घूम के देख लिया गाड़ी को, अब बताओ कि एक्सपेरिमेंट है, मतलब किया जा सकता है? अगर जो बंदे गाड़ी लेने के, बेचने के या रखने के या चेंज करने के शौकीन होते हैं, उनको करना चाहिए कि नहीं?
बिल्कुल करना चाहिए। इस रेट में आपको तो अच्छी अच्छी गाड़ियाँ फेल है।
फेल है ना, एक लग्जीरियस टच फील जो आता है ना, वो दूसरी में नहीं मिल सकता यार। ये बात कॉस्ट मेंटेनेंस की पार्ट्स की, पहली बात तो होंडा इतना रिलायबल इंजन है कि ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी स्पेयर वगैरह चेंज करवाने की। अदरवाइज़ आपकी सिटी में हर जगह पे आज आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, एक जेन्युइन स्पेयर्स होते हैं, एक थोड़े डुप्लीकेट होते हैं। यार डुप्लीकेट कहने का मेरा यहाँ पे सिर्फ मतलब यही है कि आप ये जेन्युइन मत डलवाओ, डुप्लीकेट डलवा लो, बट इंजन के साथ कोई छेड़छाड़ मत करो। ऐसी चीज़ों के लिए किया जा सकता है। और इनकी कॉस्ट भी जो है वो नॉर्मल पड़ जाती है, जो मारुति और दूसरी कारों की रहती है कॉस्ट, वही उसी के बराबर मेंटेनेंस पड़ जाती है। मैं पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि जब लेके इसको आ रहे थे तो ये बम्पर टूट गया था, निकल गया था, क्योंकि बारिश हो रही थी, ओले गिर रहे थे हरियाणा के आसपास, तो वहाँ पर क्या हुआ, गड्ढे में ये गिरी और <laughs> बम्पर पूरा निकल गया, पानी था गड्ढे में तो बहुत ज़्यादा पता नहीं चला, मतलब बम्पर निकल गया पूरा ही। तो आप बिलीव नहीं करोगे, ये बम्पर नया जब डलवाया तो इसको बाईस सौ रुपये में मुझे ये मिल गया, जो कि मारुति के सेम मारुति Dzire स्विफ्ट का भी इतने में ही बम्पर मिलता है, तो इसका भी सेम कॉस्ट में बैठ गया हमें। हाँ, एक चीज़ जो थी वो मुझे महंगी लगी, जो फेंडर लाइनिंग डलवाई थी मैंने, वो सात सौ रुपये का एक पीस था, वो मुझे थोड़ा सा महंगा लगा। बट वो मुझे लगा कि शायद जो दुकानदार है उसने थोड़ा सा खेला कर दिया वहाँ पर कि ये वाली चीज़ सस्ती दे दी और वो महंगी लगा दी। बाकी अब इसको एक्सपीरियंस करने वाला हूँ, मेरी छठी से सातवीं गाड़ी है ये, और ब्रेजा को कुछ टाइम के लिए विराम दिया है, तो काफ़ी जो आने वाली आगे वीडियोस हैं इसी का रिव्यू मैं एक डिटेल्ड डालूंगा कि मुझे कैसी लग रही है ये चला के, कोई दिक्कत आ रही है या सस्पेंशन में भी कोई दिक्कत है या नहीं है, वो भी आगे ऑब्जर्वेशंस होंगी। और एक चीज़ मैं और बता दूं आपको कि यहाँ पे मैं टच स्क्रीन डलवाने वाला हूँ, क्योंकि एक दिक्कत आती है जो ये बड़ी boot space, high boot space होता है, इसमें जब गाड़ी हम वापस बैक कर रहे होते हैं तो पीछे का कुछ नहीं दिखाई देता, आप टोटली मतलब ब्लाइंड हो जाते हो। बट ओवरऑल मुझे लुक्स वगैरह गाड़ी की जो कंफर्ट है वो काफ़ी अच्छा लगा। हाँ, डिज़ायर से इसके इंजन की जो नॉइस है वो ज़्यादा है, क्योंकि उसका एक रीज़न ये भी है कि इंजन भी तो बड़ा है ना यार, 1.5 लीटर का इंजन है, 1500 सीसी। और एक चीज़ कॉमन है वो है इंश्योरेंस कॉस्ट। जो इंश्योरेंस जितने की इंश्योरेंस उसकी होती है वही स्लैब में इसकी भी इंश्योरेंस हो जाती है बड़ी बड़ी गाड़ी होने के बावजूद। तो ओके मुकेश, बहुत अच्छे क्वेश्चन आपने पूछे, और अगर आपके मन में भी कोई ऐसा सवाल है इस गाड़ी से जुड़ा हुआ या आप प्लान कर रहे हो इसको परचेज करने की, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.